मनुष्य को परमेश्वर के अस्तित्व के सबूत देने के लिए परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को इस संसार में भेजा है। परमेश्वर के शब्द को जब हम सुनते हैं, हमारे दिल में लेते हैं, तब हमारे जीवन में आशा आती है। हमें मालूम हो जाता है कि हम अकेले नहीं हैं। मुझे निर्माण करने वाला परमेश्वर स्वर्ग में जीवित है, जिंदा है, वो मुझसे प्यार करता है। भाई और बहनों, प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का इकलौता पुत्र जो स्वर्ग को छोड़कर इस धरती पर आया, वो इसीलिए आया कि हमें मालूम हो जाए कि परमेश्वर जीवित है, परमेश्वर प्यार से भरा हुआ है और परमेश्वर ही मनुष्य की एकमात्र आशा है। इस संदेश को धरती पर पहुंचाने के लिए प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग को छोड़कर इस धरती पर आया। Hallelujah, hallelujah. मनुष्य इस धरती पर, इस पृथ्वी पर बहुत कठिन दिन बिता रहा है। दुनिया के कौन से भी कोने में आप जाए, मनुष्य रो रहा है, क्योंकि मनुष्य पाप करता है और पाप का परिणाम उसके जीवन में आता है, पाप का दंड उसके जीवन में आता है और पाप का दंड लेने के कारण मनुष्य का जीवन जो है दुख से भरा हुआ है। सब तरह की दुर्बलता, सब तरह के संकट जो हमारे जीवन में आते हैं, उसका एकमात्र कारण है पाप। हम पाप करते हैं और ईश्वर के खिलाफ जाते हैं, इसलिए हमारे जीवन पर दंड आता है। वो दुख हम हमारे जीवन में लेते हैं और इसीलिए धरती पर मनुष्य का जीवन बहुत कठिन हो चुका है। मनुष्य सवाल कर रहा है कि परमेश्वर है कहां? सब लोग रो रहे हैं तो हमारा निर्माणकर्ता है कहां? मनुष्य सवाल कर रहा है। इसीलिए परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को इस संसार में भेजा। यीशु मसीह परमेश्वर के अस्तित्व के सब सबूत हमें देता है। God has sent his only begotten Son, Jesus Christ, so that man will get the evidences of the existence of God. मनुष्य को परमेश्वर के अस्तित्व के सबूत देने के लिए परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को इस संसार में भेजा है। भाई और बहनों, यीशु मसीह जब संसार में आया तो उसने दो चीजें की। एक चीज की उसने उसने बीमार लोगों को ठीक किया उसने दुर्बलता को निकाला, उसने दुष्टात्मा को निकाला। ये चीज उसने की, उसको हम चंगाई कहते हैं, अंग्रेजी में कहते हैं हीलिंग एंड डिलीवरेंस। और दूसरी चीज यीशु ने जो की है, उसने कहा परमेश्वर के बारे में, उसने कहा परमेश्वर के राज के बारे में, उसने कहा स्वर्ग के बारे में। उसने हमें जानकारी दी, ज्ञान दिया कि परमेश्वर जीवित है, परमेश्वर प्यार से भरा हुआ है, परमेश्वर प्यार का सागर है। हर मनुष्य से परमेश्वर प्यार करता है और अमर्याद प्यार करता है। और परमेश्वर ने मनुष्य के लिए योजना तैयार की है ताकि हर मनुष्य परमेश्वर के स्वर्ग में पहुंचे और अनंत काल परमेश्वर के साथ रहे। Hallelujah, hallelujah. यीशु मसीह संसार में आकर लोगों को बता रहा था कि डरना नहीं, अस्वस्थ नहीं होना, जिसने तुम्हें निर्माण किया है वो जिंदा है, वो तुमसे प्यार करता है। हालेलुया। और ये बात बताने के लिए मैं स्वर्ग को छोड़कर धरती पर आया हूं। यीशु मसीह परमेश्वर के प्यार के बारे में बोल रहा था। लोग सुनते थे। क्यों सुनते थे? क्योंकि उनको मालूम था कि बाहर आशा नहीं है, बाहर अंधेरा है, और यीशु मसीह अपने को आशा दे रहा है। यीशु मसीह के शब्द में प्रकाश है, इसीलिए लोग सुन रहे थे। वो सुसमाचार का प्रचार करता था। पूरे नए करार में, बाइबल में आप बहुत बार ये शब्द पढ़ेंगे, सुसमाचार। और मराठी में हम कहते हैं सुवार्ता, अंग्रेजी में गुड न्यूज, गॉस्पेल। हालेलुया। सुसमाचार क्या है? सुसमाचार यही है कि परमेश्वर मनुष्य से प्यार करता है। सुसमाचार यही है कि परमेश्वर हमारा पिता है। सुसमाचार यही है कि मनुष्य को डरना नहीं है। मनुष्य के लिए परमेश्वर ने योजना तैयार की है ताकि हर मनुष्य परमेश्वर के स्वर्ग में पहुंचे और हर मनुष्य परमेश्वर के स्वर्ग में अनंत काल रहे। और उस योजना के बारे में बताने के लिए परमेश्वर ने अपना इकलौता पुत्र यीशु मसीह भेजा। हालेलुया। परमेश्वर के शब्द को जब हम सुनते हैं, हमारे दिल में लेते हैं, तब हमारे जीवन में आशा आती है। हमें मालूम हो जाता है कि हम अकेले नहीं हैं, मैं अकेला नहीं हूं, मुझे निर्माण करने वाला परमेश्वर स्वर्ग में जीवित है, जिंदा है, वो मुझसे प्यार करता है। प्रभु यीशु मसीह ने केवल दो बातें की। एक बात, उसने लोगों को आशा दी कि परमेश्वर जीवित है, तुम उस पर विश्वास करो, उसकी आज्ञाओं का पालन करो। दूसरी बात जो यीशु मसीह ने की, उसने सब बीमार लोगों को ठीक किया।
उसने दुर्बलता को निकाला, अंधों को आंखें दी, बहिरों को सुनने की शक्ति दी, गूंगों को बोलने की शक्ति दी, उसने लंगड़े आदमी को चलने फिरने की शक्ति दी, लकवा वाले को ठीक किया, कुष्ठ रोग को ठीक किया। ये सब उसने इसीलिए किया कि मनुष्य उसके शब्द पर विश्वास करे। इसीलिए यीशु मसीह को चंगाई देनी पड़ी, इसीलिए यीशु मसीह को मुक्ति देनी पड़ी। जब लोग ठीक हो गए, कहने लगे सचमुच अभी हम विश्वास करते हैं कि परमेश्वर जीवित है। Hallelujah, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह हजार चीजें इस दुनिया में कर सकता था, उसने हजार चीजें नहीं की, उसने दो ही चीजें की। एक चीज की उसने उसने लोगों को परमेश्वर के बारे में बताया, और दूसरी चीज उसने की, लोगों को ठीक किया। Hallelujah, hallelujah. यीशु मसीह समाज सेवा कर सकता था, लेकिन उसने वो नहीं किया। दो ही चीजें की। एक चीज की उसने लोगों को बताया कि परमेश्वर जीवित है। दूसरी चीज उसने की, परमेश्वर जीवित है उसका सबूत उसने दे दिया, प्रूफ दे दिया। Hallelujah, hallelujah. प्रभु यीशु हमारा दुख निकालता है, इसीलिए निकालता है कि हम विश्वास करें कि वो जीवित परमेश्वर है। प्रभु यीशु पानी के ऊपर से चला। प्रभु यीशु ने एक पेड़ को कहा कि तुम्हारा फल कोई भी कभी नहीं खाएगा। इसी वक्त वो पेड़ सूख गया। This is a demonstration of power. ये सामर्थ का दर्शन है। प्रभु यीशु ने सामर्थ्य दिखाया, लेकिन बहुत कम बार दिखाया। प्रभु यीशु अपने चेलों के सामने ऊपर चढ़ा गया, सामर्थ्य को दिखाया। प्रभु यीशु ने जन्म लिया, चमत्कार से जन्म लिया। प्रभु ने पावर कम दिखाई है, चंगाई ज्यादा की है। हालेलुया। भाई और बहनों, चंगाई जो है वो सबूत है परमेश्वर के अस्तित्व का, प्यार का, सामर्थ्य का सबूत है। भाई और बहनों, प्रभु यीशु मसीह ने सबूत दिया कि वो परमेश्वर का पुत्र है। प्रभु यीशु मसीह ने सबूत दिया कि परमेश्वर जीवित है। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. और अभी प्रार्थना करने का समय है। आंखें बंद कीजिए, मैं आपके लिए प्रार्थना करने जा रहा हूं। आपके शरीर के जिस हिस्से को बीमारी है उस हिस्से पर हाथ रखिए विश्वास के साथ। प्रभु यीशु खुद आपको स्पर्श करेगा और चंगाई देगा। आपके शरीर में से हर बीमारी प्रभु यीशु के पवित्र नाम नष्ट हो जाए। आपके जीवन में जो कुछ दुख है प्रभु यीशु के पवित्र नाम नष्ट हो जाए और आपके जीवन पर और आपके परिवार पर प्रभु यीशु के महान आशीष है। धन्यवाद।